सो है गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप लोगों को Mylifestyleandcocking channel पर। आज हम बनाएंगे आलू पटल का सब्जी। ये आलू पटल का सब्जी बिल्कुल चिकन की तरह है और बिल्कुल टेस्ट सेम है चिकन के साथ। तो चलिए हम लोग फटाफट बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं कुछ पटल लिया है और ये मीडियम साइज़ का आलू लिया है और दो चार जो है टुकड़ा मैंने फूल को भी मिक्स किया है। तो ये सारे को हम लोग को इस तरह काट लेना है छीलकर और इसे हम लोग को हल्दी और नमक के साथ अच्छा से मिक्स कर देना है। तो चलिए हम लोग फ्राई करेंगे। यहाँ पे कढ़ाई मैंने गरम करके रखा था और इसमें मैंने सरसों का तेल डाल दिया है और इसमें हम लोग को डाल देना है सारे पटल आलू फूलगोभी को। तो सारे को डालकर हम लोग को अच्छा से मिक्स कर देना है इस तरह। और मिक्स करके हम लोग को इसे ढक्कन लगा के लो टू मीडियम फ्लेम में दो तीन मिनट के लिए फ्राई होने के लिए छोड़ देना है। तब तक हम लोग को यहाँ पे देखिए मसाला रेडी करना है। तो थोड़ा सा मैंने लिया है लहसुन अदरक और थोड़ा सा प्याज भी मिक्स किया है और दो हरी मिर्च लिया है। उसके बाद मैंने लिया है एक बड़ी साइज़ का टमाटर। तो ये सारे को हम लोग को अच्छा से पेस्ट बना लेना है। तो देखिए गाइस, हम लोग का पटल आलू जो है फ्राई करके मैंने निकाल दिया है और उसी कढ़ाई में हम लोग को थोड़ा सा और एक चम्मच तेल डाल के मैंने जीरा भी चटक दिया है। और जीरा चटकने के बाद में एक प्याज मैंने लंबा साइज में कटा है, उसको डालकर इस तरह हम लोग को अच्छा से फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन कलर होने तक। तो इसी तरह हम लोग को फ्राई करके अभी डालना है। यहाँ पे मैंने डाला है लाल मिर्ची पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर डाल के हम लोग को यहाँ पे डाल देना है पेस्ट जो हम लोग बनाए हैं, तो वही पेस्ट हम लोग को डाल देना है और इसे हम लोग को अच्छा से मिक्स कर देना है या भुनना है। तो इसी तरह देखिए लाल मिर्ची पाउडर पहले डालने से हम लोग का क्या है ना, जो प्याज और लाल मिर्ची मिक्स होने के बाद हम लोग का जो कलर आता है ना, आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा कलर दिख रहा है ना। तो बस मैंने बीच में डाल दिया था सारे पाउडर वाला मसाला जो है, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर सारे। तो वो सबको डालकर मैं अच्छा से भून लिया है और मसाला रेडी हो गया है। उसके बाद मैंने डाल दिया है फ्राई किया हुआ आलू पटल। तो ये सबको हम लोग को डालकर दो मिनट इस तरह भून लेना है, आप लोग देख सकते हैं। तो भूनने के बाद हम लोग को डालना है अभी पानी। पानी आप लोग अपना हिसाब से डाल सकते हैं, मैं डाल रही हूँ।
तो इसको हम लोग को जितना ग्रेवी चाहिए बस उसी हिसाब से डालना है अभी, और बाद में नहीं डालेंगे हम लोग। तो मैं इतना डाल दिया है और हम लोग को फ्राई करने के टाइम थोड़ा बहुत तो पका है, लेकिन अभी हम लोग को पूरा पकाने के लिए इतना पानी डाल दिया है और इसे हम लोग को थोड़ी देर ढक्कन लगा देंगे। तो थोड़ी देर के बाद हम लोग को यहाँ पे देखिए इस तरह थोड़ा सा चला देना है, क्योंकि हम लोग का अभी उबाल नहीं आया है। तो बस थोड़ी देर इस तरह चला देंगे और ढक्कन लगा के पूरा कम्प्लीटली हम लोग को पका लेना है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग का आलू पटल का सब्जी जो है पक गया है और बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं हम लोग का आलू पटल दोनों पक गया है। तो बस अभी हम लोग का सब्जी जो है रेडी हो गया है और यहाँ पे हम लोग को डालना है थोड़ा सा धनिया पत्ता। मेरे पास ख़त्म हो चुका था, थोड़ा सा गार्डन से मैंने लिया है तो वही थोड़ा सा डाल दिया है। तो बस इसको अच्छा से मिक्स कर देंगे और हो गया है हम लोग का रेडी। इसे आप लोग गरम गरम चावल या रोटी पराठा किसी के साथ भी खाइए, बिल्कुल नॉनवेज का टेस्ट है या चिकन का टेस्ट है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर पसंद आएगा तो मेरी वीडियो प्लीज़ एक लाइक करके जाना। लाइक करने में कोई पैसा नहीं लगता है, तो बिल्कुल फ्री है, आप लोग लाइक कर दीजिए। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए ज़रूर। और मुझे बहुत भूख लगी है, मैं तुरंत खा लेती हूँ, तो ठीक है।